हेलो दोस्तों, अब मैं आपके लिए लेके आया हूँ प्रश्नावली सेवन के सी का part_3। part_3 में मैं आपको क्वेश्चन नंबर 10 से बताऊंगा। दोस्तों यदि आपने पार्ट 1 और पार्ट 2 नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों मैं क्वेश्चन नंबर 10 को पढ़ता हूं। इसमें क्या बोला है, इसमें बोला है त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष ए तीन कामा जीरो, बी जीरो कामा छः और सी छः कामा नौ है। रेखा डी ई भुजा ए बी और ए सी को अनुपात एक अनुपात दो में बांटती है। सिद्ध कीजिए कि क्षेत्रफल त्रिभुज ए बी सी बराबर नौ गुणते त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, सबसे पहला क्या काम क्या करना है, जो बिंदु दिया है उसको लिख लीजिए। ठीक है, इसमें बिंदु दिया है, बिंदु देने के बाद एक त्रिभुज है जिसका तीन बिंदु दिया गया है, उसमें एक रेखा क्या करती है, इसको अनुपात में विभाजित कर रही है, एक अनुपात दो में विभाजित कर रही है। ध्यान दीजिए कैसे करना है आपको, लिख लीजिए पहले बिंदुओं को। यहाँ पे मैं बिंदुओं को लिख लेता हूँ। बिंदु जो है वो कितना है, तीन कामा जीरो, ठीक है, और जो बी बिंदु है वो कितना है, तो बी जो है वो जीरो कामा छः, ठीक है, और जो सी बिंदु है, सी जो है वो कितना है, छः कामा नौ है। ठीक है, ये आपके बिंदु दिए गए हैं। अब आपको क्या करना है चलिए बताता हूँ। अब आप ऐसा काम करिए, स्ट्रक्चर बना लीजिए, इसका संरचना बना लीजिए, एक त्रिभुज बना लीजिए। तो मैं यहाँ पे एक त्रिभुज बना देता हूँ। ठीक है, देखिए दोस्तों कुछ इस प्रकार से रहेगा, ये इस प्रकार से आप एक त्रिभुज बना लीजिए। ओके, त्रिभुज बनाने के बाद क्या करना है, इसमें एक रेखा खींचे जो एक अनुपात दो में क्या करे, इसको विभाजित करें। ध्यान दीजिए कैसे क्या करना है। इसके शीर्ष जैसे ये ए है, बी, यहाँ ए बिंदु या बी सी बिंदु, और इसको मान लीजिए आप क्या डी और ई, जो एक रेखा है इसको क्या कर रहा है, एक अनुपात दो में इसको विभाजित कर रहा है। अब क्या करना है ध्यान दीजिए, ए जो है वो कितना है, तीन कामा जीरो, ठीक है, और जो बी है वह जीरो कामा छः है, ठीक, और जो सी है वह कितना है, छः कामा नौ है। अब क्या करना है, हमें मध्य बिंदु निकालना होगा। अभी मध्य बिंदु जो इसका है, ए और बी का मध्य बिंदु डी है, ये नहीं पता है, ए ई का मध्य बिंदु सी है, ये भी नहीं पता है। लेकिन ध्यान दीजिए मध्य बिंदु कब निकाला जाता है, जब अनुपात न दिया रहे, लेकिन इसमें अनुपात दिया है एक अनुपात दो, तो मध्य बिंदु से नहीं, निर्देशांक के फार्मूले से हमें इसको निकालना होगा। ठीक है, देखिए इसका जो अनुपात है वह कितना, ये एक में है, ये दो अनुपात में, इधर एक हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। ठीक है, एक अनुपात दो में इसको विभाजित कर रहा है। तो लिख लीजिए यहाँ पे क्या सिद्ध करना है। चलिए अनुपात तो आपको पता होगा क्या है, मैं अनुपात भी लिख दे रहा हूँ यहाँ पे।
अनुपात, अनुपात जो दिया है वह एक अनुपात कितना दिया है, दो दिया है, ठीक है। और इसमें सिद्ध क्या करना है, इसको भी लिख देता हूं मैं, यहाँ पे लिख दीजिए सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है, सिद्ध आपको करना है जो त्रिभुज है ए बी सी का क्षेत्रफल, यानी बड़ा त्रिभुज ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर नौ गुणते त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, ठीक है दोस्तों। ये आपको इतना प्रूव्ड करना है। यानी देखिए जो ए बी सी का क्षेत्रफल है वो त्रिभुज ए डी ई का नौ गुने के क्या होगा, बराबर। अगर ये छोटा त्रिभुज है इसमें नौ से गुणा करूंगा तो ये किसके बराबर हो जाएगा, त्रिभुज ए बी सी के बराबर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए करना क्या है, अब आगे बढ़ते हैं। आपने क्या किया, स्ट्रक्चर बना लिया है। स्ट्रक्चर बनाने के बाद आपको क्या करना है, अब इसका डी का निर्देशांक निकाल लीजिए और ई का। जब डी और ई का निकल जाएगा तो हम क्या करेंगे दोस्तों, बड़े भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेंगे और छोटे वाले का, फिर उसके बाद दोनों को बराबर करेंगे तो प्रूव्ड आसानी से हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या करना है। अब निकाल लीजिए आप क्या, डी के या निर्देशांक, ठीक है, डी के निर्देशांक। तो डी के निर्देशांक निकालेंगे। निर्देशांक निकालने के लिए फार्मूला क्या होगा दोस्तों, लिख दे रहा हूं एक बार, M one X two plus M two X one by क्या, M one plus M two comma, फिर लिखेंगे यहाँ पे M one Y two plus M two Y one upon M one plus क्या एम टू। ये आपका फार्मूला रहेगा, ठीक है दोस्तों। इसी फार्मूले में आपको क्या करना है, मानों को रखकर हल करना है। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, आप किसका निकाल रहे हो, डी का निर्देशांक निकालो। जब डी का निकालोगे तो आपका क्या हो जाएगा, एक्स वन हो जाएगा, ये हो जाएगा वाई वन, ये हो जाएगा आपका एक्स टू और ये हो जाएगा वाई टू, ठीक है। और ये वन अनुपात टू जो दिया है ये एम वन है आपका, ये क्या है आपका एम टू, ठीक है, ये अनुपात है। चलिए अब यहाँ पे सभी को रखता हूँ। एम वन, एम वन का मान देखिए कितना दिख रहा है यहाँ पे वन, तो वन रख दीजिए, ठीक है, into X two, X two focus करिए कितना है, शून्य है, तो यहाँ पे रख दीजिए शून्य plus M two, M two देखिए कितना है, टू है, तो टू रख दीजिए इंटू एक्स वन, तो एक्स वन देखा जाए तो कितना है यहाँ पे थ्री है, ठीक है, तो रख दीजिए three upon M one plus M two, तो एम वन का मान वन और एम टू का मान टू, यानी वन प्लस क्या कर देना आपको टू, ब्रैकेट को कर देना है बंद। फिर यहाँ देखिए एम वन वाई टू, तो एम वन का जो मान है वन है इंटू वाई टू, तो वाई टू का मान देखिए यहाँ पे कितना है सिक्स है, तो सिक्स रख दीजिए plus M two, M two का मान टू है into Y one, Y one का मान देखा जाए तो यहाँ पे कितना है शून्य है, तो यहाँ पर रख दीजिए शून्य अपान क्या M one plus M two, तो वन प्लस कितना हो जाएगा टू, ठीक है। चलिए इसको हल करते हैं।
एक का गुणा जीरो में करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो, और बचेगा दो तिहाई छः, तो छः बटे कितना हो जाएगा, दो एक तीन, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ तीन, छः बटे तीन, छः एक का छः और दो जीरो में जीरो, तो इधर जीरो हो जा रहा है, बचेगा छः एक का सिर्फ छः और नीचे दो एक तीन, ठीक है। चलिए अब इसको काट दीजिए, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, तो कट के क्या आ जाएगा, दो कामा दो, ठीक है, दो कामा कितना आ गया दोस्तों, दो। तो ये निकल गया आपका डी का निर्देशांक, यहाँ पे जो निकला आपका डी का शीर्ष निकल गया है। तो डी की जगह पे आपको क्या करना होगा, इसको लिख देना होगा। तो जो डी का निकला वो निकला दो कामा दो, ठीक है। अब क्या करते हैं, ई का निकाल लेते हैं। तो चले इसी प्रकार से आप ई का भी निकाल लीजिए। तो लिखिए ई के निर्देशांक, ई के निर्देशांक, तो यहाँ निकालेंगे, फार्मूला वही रहेगा, मान बदल जाएगा, ये एक्स वन वाई वन हो जाएगा और अब ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू, अब चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब हो गया क्या, एक्स वन वाई वन वही रहेगा, अब हो जाएगा एक्स टू वाई टू, जो सी होगा वो एक्स टू वाई टू हो जाएगा। तो इसका हमें निकालना क्या है, ई, ई का निर्देशांक। तो लिखिए यहाँ पे क्या होगा, एम वन, देखिए फार्मूला पहले क्या होता है, एम वन, तो एम वन का मान क्या रखेंगे, वन इंटू फिर क्या होगा, एक्स टू, तो एक्स टू चेंज हो गया, कितना हो गया अब सिक्स हो गया। देखिए यहाँ पे तो रखिए सिक्स प्लस एम टू, तो एम टू का मान कितना है, two into X one, X one का मान यहाँ पे देखिए कितना है, थ्री, तो रख दीजिए यहाँ पे थ्री, अपान क्या हो जाएगा, M one plus M two, तो यानी वन प्लस कितना टू। फिर कामा क्या होगा दोस्तों, अब होगा एम वन, तो एम वन का मान वन ही है इंटू वाई टू, तो वाई टू का मान कितना देखिए यहाँ पे नाइन, तो यहाँ पर रख दीजिए नाइन प्लस उसके बाद एम टू, तो एम टू का मान कितना है, टू है इंटू वाई वन, तो वाई वन का मान कितना है यहाँ पे दोस्तों, शून्य है, ठीक है, अपान M one plus M two, तो वन प्लस कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। ब्रैकेट को कर दीजिए क्या, बंद। और देखिए छः एक का छः और दो तिहाई छः, छः छः कितना हो जाएगा यहाँ पे बारह, तो बारह बटे दो एक तीन हो जाएगा। कामा करिए, नौ एक का नौ और दो जीरो में जीरो, तो नौ जीरो जी नौ ही रहेगा और दो एक कितना हो जाएगा तीन। इसको काट दीजिए, तीन चौके बारह, तीन त्रिक्का नौ, तो जो निर्देशांक इसका निकलेगा चार कामा कितना निकल जाएगा तीन। अब निकल गया ई का भी निर्देशांक निकल गया, तो ई का भी लिख दीजिए कितना निकला चार कामा तीन, ठीक है। अब क्या करते हैं दोस्तों, छोटे वाले भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं जो ई ए डी ई है, और बड़े वाले भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं, और निकालने के बाद दोनों को क्या कर देते हैं दोस्तों, बराबर कर देते हैं, ठीक है, ऑटोमेटिक आपका प्रूव्ड हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, अब लिखिए किसको पहले प्रूव्ड करना है आपको, पहले बड़े त्रिभुज का निकालना चाहेंगे छोटे का, तो चलिए मैं पहले छोटे का ही निकाल लेता हूँ, ए डी ई का, ठीक है। तो यहाँ मैं लिखता हूँ त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। तो जब मैं इसका क्षेत्रफल निकालूंगा तो पहले इसके मानों को लिख, यहाँ बिंदुओं को लिख लीजिए, इसके क्या क्या बिंदु हैं।
तो जो ए, ए कितना है आपका यहाँ पे तीन कामा जीरो, ठीक है, और डी क्या है आपका दो कामा दो, और सी क्या है आपका चार कामा तीन, ठीक है। ये आपके क्या हो गए, शीर्ष हो गए, ठीक है, हमने लिख लिया। अब इसी के सहारे मैं क्या निकालूंगा, ए डी ई का क्षेत्रफल। तो चलिए दोस्तों, क्षेत्रफल निकालने का फार्मूला आपको तो पता ही है, अब फार्मूला मैं यहाँ पे लिखूंगा नहीं, ठीक है। क्या करिए, सबसे पहला काम आपका होता है फार्मूला वन बाई टू, ठीक है, फिर ब्रैकेट में होता है एक्स वन, तो देखिए ये आपका हो जाएगा X one Y one, X two Y two, ये हो जाएगा एक्स थ्री वाई थ्री, ठीक है। इसी के अनुसार यहाँ पे आपको मान को रखना है। तो वन अपान टू फिर होगा एक्स वन, तो एक्स वन का मान कितना है यहाँ पे थ्री, तो थ्री रख दीजिए। फिर ब्रैकेट में Y two minus Y three, तो वाई टू का मान टू माइनस वाई थ्री, तो वाई थ्री का मान कितना है थ्री, ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद, प्लस एक्स टू, तो एक्स टू का मान कितना है टू, फिर लिखिए यहाँ पे Y three minus Y one, तो वाई थ्री का मान कितना थ्री माइनस वाई वन का मान कितना है शून्य, प्लस एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का मान कितना है फोर, फिर उसके बाद ब्रैकेट में Y one minus Y two, तो वाई वन का मान जीरो माइनस वाई टू का मान कितना है टू, अब ब्रैकेट को कर दीजिए क्या यहाँ पे बंद कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। चलिए अब आगे हल करते हैं इसको। तो वन बाई टू आपका ऐसे ही रहेगा, यहाँ पे देखिए दो में से माइनस माइनस तीन घटाएंगे तो बचेगा माइनस एक, और माइनस एक का तीन में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस तीन प्लस, अब तीन में से जीरो घटाएंगे तो तीन ही रहेगा, और दो तिहाई कितना हो जाएगा तब छः, क्लियर। अब देखिए यहाँ पे प्लस चार है और यहाँ पे माइनस दो, क्योंकि माइनस दो में से जीरो घटाएंगे तो माइनस दो ही रहेगा, और चार दूना कितना हो जाएगा आठ, प्लस माइनस माइनस, ठीक है। ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, आगे निकाल लीजिए। अब एक बटे दो है तो एक बटे दो को आप ऐसे लिख लीजिए, क्लियर। एक बटे दो को आपको क्या करना है, ऐसे लिख लेना है। और देखिए प्लस माइनस तो आठ तीन ग्यारह और ग्यारह में से छः घटा दीजिए यहाँ पे, ठीक है, तो बचे कितना पाँच, वो भी किसमें माइनस में, तो माइनस पाँच होगा। आपको ये पता है कि जब भी त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला तो क्षेत्रफल त्रिभुज का जो होता है वो माइनस में नहीं होता है। तो पाँच एक का पाँच माइनस हट जाएगा, पाँच बटे कितना आ जाएगा दो, ठीक है, इतना क्या वर्ग इकाई। ध्यान दीजिएगा त्रिभुज का जो क्षेत्रफल होता है वो माइनस में नहीं लिखा जाता, ऋणात्मक नहीं होता वो, ठीक है। अब हम निकाले यहाँ से क्या, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। अब मैं निकालूं किसका दोस्तों, ए बी सी का क्षेत्रफल। तो यहाँ अब लिखता हूं मैं त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो लिखिए यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज ए बी सी का जब क्षेत्रफल निकालेंगे तो इसके निर्देशांकों लिख को लिख लीजिए। ए का क्या है तीन कामा जीरो, ठीक है, और बी जो है वो कितना है जीरो कामा छः, और जो सी है वो कितना है छः कामा नौ, ठीक है। मैंने लिख लिया, ए का भी लिख लिया, बी का भी, अब सी का। अब इसी क्या कर, इसी निर्देशांकों को लेकर आपको क्या करना है, ए बी सी का क्षेत्रफल निकाल लेना है, ठीक है। तो करिए क्या दोस्तों, चलिए इसको मान लीजिए आप क्या एक्स वन, ये हो जाएगा वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू, ये हो जाएगा वाई टू, ये हो जाएगा एक्स थ्री, ये हो जाएगा आपका वाई थ्री। फार्मूला सेम वही रहेगा दोस्तों। फार्मूला, फार्मूला होगा आपका वन बाई टू ब्रैकेट में एक्स वन, तो एक्स वन का मान आपको कितना दिख रहा है यहाँ पे थ्री, तो थ्री रख दीजिए। फिर ब्रैकेट में क्या लिखेंगे आप, Y two minus Y three, तो वाई टू जो है six minus Y three, Y three जो है कितना हो गया नाइन, क्लियर। प्लस अब क्या होगा एक्स टू, तो एक्स टू का मान कितना है शून्य। अब ब्रैकेट में क्या होगा Y three minus Y one, तो वाई थ्री जो दिख रहा है आपको नाइन और माइनस वाई वन जो है शून्य, ठीक है। अब प्लस क्या कर देंगे आप एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का मान कितना है सिक्स, अब Y one minus Y two, तो वाई वन का मान जीरो और वाई टू का मान सिक्स, अब ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद। वन अपान टू है, वन अपान टू को आप ऐसे लिखिए। चलिए इसको घटा लीजिए, यहाँ पे छः में से माइनस नौ को घटाएंगे बचेगा माइनस तीन, माइनस तीन का गुणा जब तीन में करेंगे तो तीन त्रिका नौ, यानी माइनस कितना हो जाएगा नौ। नौ में से जीरो घटाएंगे बचेगा नौ, और नौ का गुणा जीरो में करेंगे तो कितना हो जाएगा जीरो, ठीक है। अब प्लस माइनस यहाँ देखिए जीरो में से माइनस छः घटाएंगे तो छः ही बचेगा, माइनस छः ही, और प्लस माइनस गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा, छः छः कितना छत्तीस हो जाएगा। क्लियर हो गया दोस्तों। अब देखिए दोनों माइनस में छत्तीस भी और नौ भी, छत्तीस नौ कितना हो जाएगा पैंतालीस, माइनस में नहीं लिखा जाएगा तो एक बटा दो गुणते मैं क्या लिखूंगा माइनस पैंतालीस। और जो क्या होता है दोस्तों त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है, मैंने बताया कि वो ऋणात्मक नहीं होता है, तो पैंतालीस का क्या लिख सकता है, लिख सकते हो दोस्तों पैंतालीस और दो एक का यहाँ पर नीचे दो है, दो ही लिख दीजिए, इतना क्या हो जाएगा आपका वर्ग इकाई। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब दोनों त्रिभुज का क्षेत्रफल मैं यहाँ पे निकाल दिया हूं। अब आपको सिद्ध करना है क्या, त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल है वह बराबर क्या नौ गुणते त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, आपका ये प्रूव्ड हो चुका है। यहां लिखिए आप क्या, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है, ए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, ठीक है। यही आपको प्रूव्ड करना था और ये आपका प्रूव्ड हो गया है। नौ गुणते, यहाँ पे नौ गुणते रहेगा, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर नौ गुणते त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, ये आपको इसमें प्रूव्ड करना था और ये आपका प्रूव्ड हो गया। अब थोड़ा सा देख लीजिए कैसे हुआ, अभी आपको समझ नहीं आया होगा कैसे कर दिए हम। त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना है पैंतालीस बट्टे दो। क्लियर, मैं अब समझाने के लिए बता रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। प्रूव्ड आपको इतना ही करना है बराबर। और त्रिभुज क्या है, यहाँ नौ गुणते नौ लिख दीजिए, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल, तो A D E, A D का कितना निकला पाँच बटे दो, तो ये पैंतालीस बटा दो आपका ऐसे ही रहेगा, इसको ऐसे लिख दीजिए पैंतालीस बटे दो, लेकिन इसका गुणा करिए नौ पचे पैंतालीस। अब देखिए इधर भी कितना हो गया पैंतालीस बटा दो, यदि मैं इसमें दो नौ से गुणा करूंगा तो पैंतालीस बटा दो इधर हो जाएगा, पैंतालीस बटा दो इधर, तो दोनों तरफ बराबर आ गए नहीं, तो मैं इसको क्या कर सकता हूं, अर्थात मैं लिख सकता हूं त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल बराबर नौ गुणते त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। यही आपको इसमें प्रूव्ड करना था दोस्तों और ये आपका प्रूव्ड हो गया। समझ में आया दोस्तों। तो चलिए अब चलता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
अब देखिए दोस्तों question number 11, question number 11 में क्या बोला है मैं आपको बताता हूं, ठीक है। इसमें बोला है उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्षों के निर्देशांक A T one comma A by T one, फिर अगले ब्रैकेट में A T two comma A by T two और A T three comma A by T three है। तो आपके यहाँ पे तीन निर्देशांक निकाल दिए गए हैं और आपको निकालना है त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो जब तीन निर्देशांक दिए गए हैं तो उससे त्रिभुज का क्षेत्रफल आसानी से निकल जाएगा। कैसे निकलेगा देख लीजिए। यहाँ पे मैं लिखता हूँ क्या दोस्तों, हल। हल लिखने के बाद लिख लेता हूँ पहले जो निर्देशांक दिए गए हैं। तो निर्देशांक क्या क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया A T one comma A by T one, ठीक है, ये दी पहला निर्देशांक हो गया। दूसरा दिया गया है, ध्यान दीजिए कामा करके ए टी टू और comma A by T two, ये आपका दूसरा निर्देशांक है। अगले ब्रैकेट में फिर दिया तीसरा A T three comma A by T three, clear. Bracket को कर दीजिए बंद। ये आपका यहां से निर्देशांक दिया गया। अब इसी से, इसी को लेकर आपको निकालना क्या है, त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो चलिए दोस्तों बने रहिए मेरे साथ। चले यहां से निकाल लेता हूं मैं अब त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो यहां लिखिए त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर होता है एक बटे दो ब्रैकेट में एक्स वन कोष्टक में Y two minus Y three plus X two, फिर लिखिए यहाँ पे Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two, bracket को कर दीजिए क्या, बंद। इतना क्लियर हो गया। अब क्या करोगे ध्यान दीजिए। पहला काम इसके निर्देशांक, पहले जो इसको मान लीजिए जो निर्देशांक दिए गए यहाँ से X one Y one X two Y two निकाल लीजिए, तो ये एक्स वन हो जाएगा, ये आपका वाई वन हो जाएगा, ये आपका एक्स टू हो जाएगा, ये वाई टू हो जाएगा, ये एक्स थ्री हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा वाई थ्री। अब इन्हीं को देखते हुए सभी के मानों को इसमें रख देना है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए अब मैं क्या करता हूँ, मान को रखता हूँ। तो यहाँ पे देखिए वन बाई टू है तो वन बाई आप टू ऐसे ही लिख दीजिए, क्लियर हो गया। अब ध्यान दीजिए एक्स वन, तो एक्स वन का मान आपको कितना दिख रहा है, ए टी वन, तो लिख दीजिए ए टी वन। ब्रैकेट में क्या लिखोगे, Y two minus Y three, तो वाई टू कहाँ दिख रहा है, ए अपान टी टू, तो यहाँ लिख दीजिए A upon T two, clear. फिर माइनस है तो माइनस लिखिए वाई थ्री, तो वाई थ्री का मान ए अपान टी थ्री, तो ए अपान टी थ्री इतना लिख दीजिए और ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, ठीक है। प्लस एक्स टू, तो एक्स टू का मान देखिए कितना है, ए टी टू है, तो लिख दीजिए। उसके बाद ब्रैकेट को बंद करिए, लिखा है Y three minus Y one, तो वाई थ्री का मान दिख रहा है A upon T three minus Y one, तो वाई वन का मान दिख रहा है ए अपान टी वन, ठीक है, ए अपान टी वन, फिर प्लस एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का जो मान है वो है ए टी थ्री, ठीक है, ब्रैकेट को बंद करिए। अब लिखेंगे Y one minus Y two, तो वाई वन जो है A upon T one minus Y two जो है ए अपान टी टू, और ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, ठीक है दोस्तों। चलिए अब क्या करोगे, ध्यान दीजिए, करना क्या है, यहाँ देखिए ए ए मिल रहा है, इसमें से ए कॉमन करिए, इसमें से ए कॉमन करिए, इसमें भी से ए क्या कर लीजिए आप कॉमन, पहले जो मिल रहा है उसको कॉमन कर लीजिए। तो वन बाई टू लिखिए, ऐसे ही ए आपको कॉमन दिख रहा है, तो जब ए कॉमन करेंगे तो यहाँ ए पहले से है, तो आपका क्या हो जाएगा ए स्क्वायर, तो लिख दीजिए यहाँ पे ए स्क्वायर टी वन, ठीक है। ब्रैकेट में क्या बच रहा है आप, वन तो यहाँ, यहाँ कॉमन हो जाएगा तो बचेगा सिर्फ कितना वन, तो वन अपान क्या लिखोगे आप टी टू माइनस यहाँ क्या बचेगा one upon T three, clear हो गया, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, प्लस इसमें भी क्या करिए ए को कॉमन करेंगे तो ए स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा टी टू, ब्रैकेट में क्या बचेगा one upon T three minus one upon T one, bracket को कर दीजिए क्या बंद, और यहाँ भी ए कॉमन होगा, देखिए ए ए मिल रहा है तो ए कॉमन होगा तो ए पहले से है तो क्या हो जाएगा ए स्क्वायर और टी थ्री, तो टी थ्री लिख दीजिए क्योंकि टी थ्री है, और बचेगा ऊपर one upon T one minus one upon T two, और ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद, ठीक है दोस्तों। चलिए अब क्या करना है, आगे बढ़ते हैं। इतना तो आपने हल कर लिया, अब देखिए इसका क्रॉस गुणा कर लीजिए, कोष्टक के अंदर है, पहले इसको क्रॉस गुणा कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पे क्रॉस गुणा कर देता हूँ, तो वन बाई टू है, वन बाई टू लिखिए, ए स्क्वायर टी वन है, इसको भी ऐसे लिख लीजिए। अब इसका मैं गुणा करता हूँ तो टी थ्री का वन में करूँगा तो कितना आएगा T three minus T two का वन में करूँगा तो कितना आएगा टी टू, और बाई में कितना हो जाएगा T two T three, T two T three plus अब यहाँ पे क्या है ए स्क्वायर टी टू, तो अब इसका कर लीजिए टी वन का वन में करेंगे तो टी वन माइनस ए मान लीजिए, टी थ्री का वन में करेंगे टी थ्री, और नीचे क्या आ जाएगा आपका टी थ्री टी वन, ठीक है, प्लस यहाँ लिख लीजिए ए स्क्वायर टी थ्री या टी थ्री लिख लीजिए, इसका भी क्रॉस गुणा करेंगे तो टी टू का वन में करेंगे तो कितना हो जाएगा टी टू, और टी वन का वन में करेंगे तो क्या हो जाएगा टी वन, ब्रैकेट को बंद करिए, नीचे आ जाएगा आपका क्या T one T two, clear है, ब्रैकेट को कर लीजिए यहाँ पे बंद। इतना समझ आया दोस्तों। अब क्या करोगे ध्यान दीजिए, अब आपको यहां से दिख रहा है A square A square A square सभी में मिल रहा है, तो ए स्क्वायर को आपको क्या करना होगा कॉमन कर लेना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे कॉमन कर लेता हूँ, वन बाई यहाँ देखिए ए स्क्वायर जब कॉमन होगा तो ए स्क्वायर बाई कितना हो जाएगा टू, यहाँ बचा क्या टी वन, लेकिन देखिए अब जब मैं कॉमन ले लूंगा तो बचेगा यहाँ पे T one T three minus T two, तो यहाँ T two T three, T three T one और टी वन टी टू, इस सभी का मैं क्या ले लूँगा, एलसीएम ले लूँगा। जब मैं इसका एलसीएम लूँगा तब कितना आएगा, देखिए T one T two T three सभी मिलेगा गुणन, तो इसका आएगा T one T two T three, मैंने इसका क्या लिया एलसीएम, तो इतना इसका एलसीएम आ गया। अब देखिए टी टू से टी टू कट जाएगा, टी थ्री से टी थ्री कट जाएगा, बचेगा क्या टी वन, और ए स्क्वायर तो बाहर हो गया तो बचा है सिर्फ यहाँ पे टी वन। तो टी वन का टी वन में गुणा करोगे तो क्या हो जाएगा टी वन का स्क्वायर। समझ आ रहा है दोस्तों? देखिए टी टू से टी टू कट गया, टी थ्री से टी थ्री कट गया, बचा क्या टी वन। तो टी वन का मैंने टी वन में गुणा कर दिया क्योंकि ए स्क्वायर बाहर हो गया है, तो टी वन का टी वन में गुणा करोगे टी वन स्क्वायर हो जाएगा। और ब्रैकेट में जो बचा है उसको लिख लीजिए, ब्रैकेट में क्या बचा है T three minus T two, तो लिखिए T three minus T two, bracket को कर दीजिए बंद, प्लस ए स्क्वायर बाहर निकल चुका है, बचा है क्या टी टू। तो देखिए टी थ्री से टी थ्री कटेगा, टी वन से टी वन कट जाएगा, बचेगा टी टू, टी टू में टी टू का गुणा होगा तो यहाँ पे हो जाएगा टी टू का स्क्वायर। अब ब्रैकेट में बचेगा क्या T one minus T three, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ से ए स्क्वायर बाहर निकल चुका है तो बचा है सिर्फ टी थ्री। तो अब ध्यान दीजिए टी थ्री बचा है तो टी वन से टी वन कटेगा, टी टू से टी टू बचेगा टी थ्री, तो टी थ्री में टी थ्री का गुणा होगा तो प्लस प्लस लिख लीजिए पहले, तो टी थ्री का क्या हो जाएगा दोस्तों स्क्वायर हो जाएगा, ये थ्री है, ठीक है। टी थ्री का क्या हो जाएगा स्क्वायर, इसको थ्री बना लीजिएगा। और ब्रैकेट में क्या बचा है T two minus T one, उसको लिख लीजिए और कोष्टक को कर दीजिए क्या बंद। इतना क्लियर हो गया दोस्तों। अब क्या करना है आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान दीजिए दोस्तों T one T two T three को नीचे गुणन गुणा करेंगे दो में तो ये आ जाएगा इधर बाहर, तो हो जाएगा ए स्क्वायर और two T one T two और टी थ्री, ये बाहर निकल आएगा। अब अंदर क्या बचा है उस पर ध्यान दीजिए। अब आपको करना क्या है, इसको तोड़ देना है। यहां पहले इसको ऐसे लिख लीजिए टी वन का स्क्वायर ब्रैकेट में क्या T three minus T two. अब आगे क्या करेंगे, टी टू स्क्वायर का गुणा कर दीजिए अंदर, ठीक है। तो चलिए मैं कर देता हूं अंदर। तो टी टू स्क्वायर का टी वन में करेंगे तो क्या हो जाएगा T two square T one, और फिर इसका गुणा कर दीजिए, यहाँ पे देखिए प्लस यहाँ पे माइनस, तो plus minus minus T two square का टी थ्री में करेंगे तो यहाँ क्या हो जाएगा T two square T three हो जाएगा, क्लियर। प्लस क्या है इसका भी गुणा कर लीजिए, टी थ्री स्क्वायर का टी टू में करेंगे तो क्या हो जाएगा T three square T two, और plus minus minus T three square का टी वन में करिए तो क्या हो जाएगा T three square T one, ठीक है। और नीचे से आपका ये कॉमन हो चुका है T one T two T three हमने कॉमन यहाँ पे ले लिया है। इतना क्लियर हो गया दोस्तों। अब क्या करोगे ध्यान दीजिए, इसको पहले आप ऐसे लिख लीजिए, ए स्क्वायर बाई क्या two T one T two T three, ये तो आपने बाहर रखा है, इसको बाहर ही रखिए। यहाँ पे क्या बच रहा है उस पर फोकस करते हैं। तो देखिए इसको पहले क्या T two square T one, और पहले इसको एक साथ कर लीजिए, किसको किसको करना है ध्यान दीजिए, मैं बता रहा हूँ किसको किसको करना है। तो देखिए T two square T one है और इसको T three square T one के एक के साथ कर लीजिए, क्योंकि हमें टी थ्री और माइनस टी टू कॉमन लेना होगा लास्ट में, ठीक है। तो करिए क्या, इसको लिख लीजिए टी वन स्क्वायर और T three minus T two, ठीक है, प्लस अब टी टू स्क्वायर इसको ऐसे लिखिए T two square T one और इसको पास में लिखिए माइनस क्या T two square T one, इतना क्लियर हुआ, T two square T one minus T two square T one. अब इसको लिख लीजिए माइनस क्या है T two square T three, लिख लीजिए यहाँ पे minus T two square T three और प्लस क्या T three square T two, मैंने एक साथ इसको लिख लिया। अब इसमें देखिए कुछ कॉमन मिलेगा आपको, यहाँ से दो दो का क्या करिए आप जोड़ा बनाइए पहले, और इसमें से जो कॉमन हो उसको आप क्या करिए कॉमन ले लीजिए, जो बाहर है उसको आप वैसे ही रहने दीजिए। क्या है यहाँ पे ए स्क्वायर अपान क्या two T one T two और क्या हो जाएगा थ्री टी थ्री। अब इसको ऐसे लिखिए जैसा है, T one square T three minus क्या टी टू, इसको ऐसे रहने दीजिए। यहाँ देखिए टी वन टी वन इसमें से क्या हो रहा है मिल रहा है, तो टी वन इसमें से आपको क्या करना है बाहर कर लेना है। जब बाहर करोगे टी वन तो अंदर क्या बचेगा टी टू का स्क्वायर माइनस, यहाँ देखिए टी टू का स्क्वायर और यहाँ भी क्या बचा है, यहाँ सॉरी दोस्तों यहाँ पे टी थ्री था, इसको थ्री कर दीजिए टी थ्री, तो टी टू का स्क्वायर और यहाँ पे बचेगा टी थ्री का स्क्वायर। क्लियर हो गया। अगले ब्रैकेट माइनस, अब क्या करोगे यहाँ पे देखिए टी टू का स्क्वायर हो रहा है यहाँ पे और T three, T two T three T two, यहाँ टी थ्री टी टू मिला है, तो यहाँ से क्या करें टी टू और टी थ्री दोनों को कॉमन कर लीजिए, तो एक टी टू बचेगा, टी टू लिख लीजिए, और यहाँ पे बचेगा प्लस माइनस कॉमन हुआ है तो प्लस माइनस माइनस बचेगा यहाँ पे क्या टी थ्री, और ब्रैकेट को कर दीजिए क्या दोस्तों बंद। इतना क्लियर हो गया। अब क्या करोगे आगे बढ़ते हैं। अब एक चीज़ देखिए इसमें दोस्तों करना क्या है, यहाँ से अगर मैं माइनस कॉमन ले लूँ तो इसमें भी टू टी जो प्लस में रहेगा वो माइनस में हो जाएगा, जो माइनस में रहेगा वो किसमें हो जाएगा प्लस में। तो देखिए यहाँ से मैं माइनस कॉमन लूँगा तो टी टू पहले हो जाएगा, टी थ्री बाद में हो जाएगा, क्योंकि सभी में देखिए वही दिख रहा है, टी टू पहले है और टी थ्री बाद में। पहले इसको भी वही कर दीजिए, तो ए स्क्वायर अपान क्या हो जाएगा two T one टी टू और क्या टी थ्री, ब्रैकेट को करिए बंद। अब ध्यान दीजिए यहाँ से मैं माइनस कॉमन ले रहा हूँ, तो जब माइनस कॉमन लूंगा तो माइनस क्या हो जाएगा टी वन का स्क्वायर। अब ब्रैकेट में बचेगा क्या टी टू माइनस क्या टी थ्री, पलट जाएगा दोस्तों। जो माइनस कॉमन लेंगे तो जो इसमें से प्लस में रहेगा वो माइनस में हो जाएगा और जो माइनस में रहेगा वो प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है उस पर ध्यान दीजिए, ये टी वन है आपका, तो टी वन को आप वैसे ही लिख दीजिए। अब ये देखिए A square minus B square का फार्मूला बन रहा है और A square minus B square का फार्मूला आपको पता है क्या होता है, एक कोष्टक में ए माइनस बी और एक कोष्टक में क्या होता है ए प्लस बी। तो इसी को एक में प्लस में एक में माइनस में लिख दीजिए। तो पहले माइनस में लिख दीजिए टी टू माइनस क्या हो जाएगा टी थ्री, फिर अगले कोष्टक में टी टू और प्लस क्या टी थ्री। इस दोनों का आपस में गुणा करोगे तो फिर यही T two square minus T T three का स्क्वायर आ जाएगा। तो T two square minus T three और टी टू प्लस क्या हो गया टी थ्री। अब क्या करना है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे कुछ नहीं करना, जो लास्ट में उसको आप ऐसे लिख दीजिए। लास्ट में क्या है T two T three, bracket में क्या बचा है T two minus T three, तो लिख दीजिए T two minus T three, bracket को कर दीजिए क्या बंद। अब देखिए T two minus T three, T two minus T three और T two minus T three तीनों में मिल रहा है, तो करिए क्या उसको आप कॉमन कर लीजिए। चलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ अब कॉमन कर लेता हूँ। तो जब मैं कॉमन करूंगा तो ए स्क्वायर यहाँ पे पहले से है, ठीक है, तो कॉमन करूंगा तो क्या आ जाएगा यहाँ पे बगल में, सॉरी दोस्तों यहाँ पे ए स्क्वायर और बटे में क्या है two T one T two T three, ये तो हमने लिखा ही नहीं। यहाँ से किसको कैंसिल करिए, यहाँ पे A square by T one T two T three रहेगा और यहाँ बगल में कॉमन आएगा क्या हो जाएगा T two minus T three, ये दोनों सभी मिल रहा है तो इसको मैंने बाहर कर लिया। अब अंदर क्या बच रहा है उसको मैं लिखता हूँ, तो बच क्या रहा है माइनस टी वन का स्क्वायर और यहाँ से क्या बच रहा है प्लस, ध्यान दीजिएगा टी वन, और ये T two minus T three तो बाहर हो गया, बचा क्या T two plus T three, तो लिखिए T two plus T three और यहाँ पे minus T two T three बाहर हो गया, बचा टी टू और टी थ्री, ब्रैकेट को कर दीजिए यहाँ पे बंद। अभी आपको क्या करना है, यहाँ पे कोष्टक को तोड़ना है। अभी यहाँ देखिए यहाँ पे कोष्टक दिख रहा है, तो कोष्टक को क्या करिए आप तोड़ दीजिए। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे कोष्टक को तोड़ देता हूँ, तो बचेगा क्या यहाँ पे ए स्क्वायर, ठीक है, ए स्क्वायर और नीचे क्या बचा two T one T two और क्या बचा दोस्तों टी थ्री। क्लियर हो गया। यहाँ A square upon two T one T two T three, bracket में जो बचा उसको लिख लीजिए, ब्रैकेट में बचा आपका T two minus T three, bracket को करिए बंद। उसके बाद क्या करेंगे आप ध्यान दीजिए, ये माइनस टी वन स्क्वायर है, इसको ऐसे लिख लीजिए माइनस टी वन का स्क्वायर प्लस अंदर इसका गुणा करेंगे, टी वन का टी टू में होगा तो क्या हो जाएगा टी वन टी टू, और टी वन का क्या होगा टी थ्री में होगा तो क्या हो जाएगा टी वन टी थ्री, ठीक है, और फिर माइनस में क्या है लास्ट में टी टू और टी थ्री, ब्रैकेट को कर दीजिए आप क्या बंद। अब आप क्या करोगे ध्यान दीजिए, करना क्या है, जो पहले आप यहाँ पे है ए स्क्वायर अपान क्या two टी वन टी टू और क्या टी थ्री, ब्रैकेट में क्या है T two minus T three, ऐसे रहने दीजिए। अंदर आपको क्या करना होगा, अब ध्यान दीजिए, आपने तो गुणा कर दिया है, अब ऐसा काम करिए, इसमें से देखिए ये टी वन है, यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको टी, तो T minus T one square plus T one T two है, इसका जोड़ा बना लीजिए। इसमें से माइनस क्या करिए टी वन कॉमन कर लीजिए। तो जब माइनस टी वन कॉमन करेंगे तो बचेगा यहाँ पे क्या, अभी माइनस तो कॉमन हो गया, बचा प्लस में, प्लस में क्या बचा टी वन, और यहाँ से प्लस और माइनस क्या हो जाएगा माइनस, जब कॉमन करेंगे तो भाग होता है, जिस चीज़ का कॉमन का मतलब होता है भाग, भाग करेंगे देखिए माइनस से माइनस कट जाएगा, टी वन से टी वन कटा, एक टी वन बचा, एक टी वन हमने लिख दिया। अब minus plus minus T one common हो गया, बचा क्या यहाँ पे टी टू, तो ब्रैकेट में लिख दीजिए क्या टी टू, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद। अब यहाँ टी वन टी थ्री और minus T two T three, तो यहाँ देखिए टी थ्री आपको कॉमन दिख रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ प्लस टी थ्री हो जाएगा कॉमन, बचेगा क्या यहाँ पे टी वन, माइनस है लिख दीजिए प्लस माइनस माइनस, अंदर बचेगा टी टू, ठीक है। ब्रैकेट को कर दीजिए आप क्या यहाँ पे बंद। आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं, अब आपको क्या करना है उससे फोकस कर लेते हैं, ठीक है। तो अब आपको दोस्तों क्या करना है, देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ए स्क्वायर को आप वैसे लिख लीजिए जैसा है, और नीचे क्या है two T one T two और क्या टी थ्री, ऐसे ही रहेगा, और ब्रैकेट में क्या है यहाँ पे T two minus T three. अब ध्यान दीजिए अंदर T one minus T two, T one minus T two, एक दोनों को, दो कोष्टक में, इसको एक कोष्टक में कर लीजिए, टी वन माइनस क्या हो जाएगा टी टू, एक कोष्टक में। अगले कोष्टक में क्या बचेगा minus T one plus T three, तो minus T one plus T three बच रहा है, तो टी थ्री को पहले लिख लीजिए, माइनस वाले को बाद में लिख लीजिए, यानी टी थ्री माइनस हम इसको टी वन लिख देंगे, ठीक है। अब क्या करोगे, अब ध्यान दीजिए दोस्तों, ये तो गुणनखंड में बन गया, तो ऐसा काम करें सबको एक साथ में गुणनखंड में लिख लीजिए। तो गुणनखंड में जब मैं आपको एक साथ में लिखना होगा तो क्या करोगे, उस पर फोकस कर लेते हैं। तो यहाँ पर लिख लीजिए क्या, देखिए दोस्तों ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर को आप ऐसे लिख दीजिए जैसे है, ठीक है। ए स्क्वायर और बटे में क्या है two T one T two और क्या है टी थ्री, ऐसे ही रहेगा ये। अगले क्वेश्चन में क्या आ जा रहा है T two minus T three, तो लिख दीजिए टी टू माइनस क्या टी थ्री। अब यहाँ पे क्या बच रहा है ध्यान दीजिए T one minus T two, तो इसको लिख दीजिए टी वन माइनस क्या टी टू, ये आ रहा है। और फिर यहाँ बच रहा है क्या टी थ्री माइनस लास्ट में क्या है टी वन। इसको आप क्या कर सकते हैं, यहीं पे आंसर करना चाहें यहीं पे कर दीजिए, लेकिन जो आपके बुक में दिया है वो T three minus T one को यहाँ पे दिया है, T one minus T two को लास्ट में कर दिया है, ठीक है दोस्तों। तो इससे कोई मतलब नहीं, चाहे दो गुणते तीन लिखिए चाहे तीन गुणते दो लिखिए, आंसर वो गुणा करने पे वही आता है, ठीक है। तो ए स्क्वायर बटे क्या आ गया T one T two T three और फिर T two minus T three, फिर टी वन माइनस यहाँ पे लिख सकते हैं आप, देखिए T one minus T two फिर टी थ्री माइनस वन, इन दोनों का अलग फेर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि गुणे में है। तो यही आपका दोस्तों क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। काफ़ी लंबा क्वेश्चन था दोस्तों, तो आपको यहीं पे आपको क्या कर देना है दोस्तों, आंसर कर देना है। क्लियर हो गया दोस्तों।
आई होप कि आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा दोस्तों। तो चलिए अब चलता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 12। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12, क्वेश्चन नंबर 12 में क्या बोला है, मैं इसको पढ़ता हूं। इसमें बोला है उस चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्षों के निर्देशांक क्रमशः माइनस तीन कामा दो, पाँच कामा चार, सात कामा माइनस छः और माइनस पाँच कामा माइनस चार है। आपको क्या करना है दोस्तों, चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और चार शीर्ष आपको इसमें दिया है। तो करिए क्या पहले दोस्तों, चारों शीर्षों को आप लिख लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पे चारों शीर्षों को लिख लेता हूँ। पहला जो शीर्ष दिया है वह दिया माइनस तीन कामा दो, ठीक है, माइनस तीन कामा दो, ये आपका ए है, मान लीजिए ए शीर्ष है, ठीक है। और दूसरा जो शीर्ष दिया है वह दिया है पाँच कामा चार, तो उसको भी लिख लेता हूं मैं यहाँ पे पाँच कामा चार। तीसरा है, तीसरा आपका दिया है सात कामा माइनस छः और चौथा दिया है माइनस पाँच कामा माइनस चार, ठीक है। ये आपका शीर्ष दिया गया। और किसका शीर्ष है ये, चतुर्भुज का शीर्ष है। तो चतुर्भुज बोला है, ये नहीं बोला है कि कौन सा किस प्रकार का चतुर्भुज है, तो आप किसी भी प्रकार का चतुर्भुज बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे क्या बनाता हूँ, चतुर्भुज बना लेता हूँ। एक चतुर्भुज बना लीजिए, ठीक है। चलिए ये आपका मान लीजिए चतुर्भुज हो गया, क्लियर। अब क्या करना है, इसके बिंदुओं को मान लेना है। जैसे यहाँ पे आपको मान लेना है ए, ठीक है, यहाँ पे मान लेना है बी, ये हो जाएगा सी और ये हो जाएगा आपका डी, क्लियर। और यहाँ से क्या करें, त्रिभुज, इस क्योंकि हम हमें पता है दोस्तों जब भी चतुर्भुज ज्ञात करना होगा, शीर्ष दिए रहेंगे, चार शीर्ष दिए रहेंगे चतुर्भुज के, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, पहले हम त्रिभुज, दो त्रिभुज को निकाल के जोड़ देंगे, चतुर्भुज का क्षेत्रफल आसानी से निकल जाएगा। तो मैं इसमें दो त्रिभुज को बना लेता हूँ, ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। अब क्या करोगे, अब इसके क्या करना है, इसके शीर्षों को लिख देना है। तो ए जो है वो माइनस तीन कामा दो है, तो यहाँ लिख दीजिए माइनस तीन कामा दो, ये ए का शीर्ष होगा। बी का जो है वह पाँच कामा चार है, तो यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ पाँच कामा चार। और सी का जो है वह सात कामा माइनस छः है, और जो डी का है वह कितना है, माइनस पाँच कामा माइनस चार है। ये आपके शीर्ष दिए गए, ठीक है। अब आपको निकालना है क्या, चतुर्भुज का क्षेत्रफल। तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकालने के लिए क्या करना होगा, पहले इन दोनों त्रिभुजों को निकाल लीजिए, आपस में जोड़ देंगे तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकल जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं निकालता हूं यहां से क्या, पहले ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज ए बी सी का जब क्षेत्रफल निकालोगे तो क्या करना है, बगल में आप इसके शीर्षों को लिख लीजिए। ए का जो है वह कितना है, माइनस तीन कामा दो, और जो बी का है वह है पाँच कामा चार, और जो सी का है वो सात कामा माइनस छः। ठीक है, ये आपने तीनों शीर्ष को लिख लिया। अब क्या करना है, चले त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल निकाल रहे हैं, तो इसका तो फार्मूला आपको पता है त्रिभुज के क्षेत्रफल का, वन बाई क्या होता है दोस्तों, टू। तो ये लिखाने की जरूरत नहीं है फार्मूला दोस्तों, आप तो डायरेक्टली समझ ही जाओगे। तो क्या होगा, वन बाई टू, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, फिर क्या होता है एक्स वन। तो ध्यान दीजिए आपका जो होगा ये एक्स वन होगा, ये वाई वन होगा, ये एक्स टू होगा, ये वाई टू हो जाएगा, ये एक्स थ्री और ये क्या होगा वाई थ्री। इसी के अनुसार आपको मान को यहाँ पे रखना है। तो वन बाई टू ऐसे ही रहेगा। अब क्या होगा, माइनस एक्स, हाँ दोस्तों यहाँ पे होता है एक्स वन, तो एक्स वन जो है माइनस तीन दिया, तो यहाँ लिख दीजिए माइनस थ्री लिख दीजिए, और ब्रैकेट में क्या होगा Y two minus Y three, तो वाई टू जो है वो कितना है फोर और माइनस वाई थ्री, तो वाई थ्री कितना है सिक्स, लेकिन माइनस में है तो माइनस माइनस यहाँ पे प्लस और हो जाएगा कितना सिक्स। क्लियर हो गया। प्लस क्या होगा एक्स टू, तो एक्स टू का मान आपको यहाँ पे कितना दिख रहा है फाइव, तो फाइव रखिए, फिर ब्रैकेट में क्या Y three minus Y one, तो वाई थ्री जो दिख रहा है वो कितना है minus six minus Y one जो है वो कितना है टू, और ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, प्लस क्या एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का मान कितना है सेवन, तो सेवन लिख दीजिए, फिर ब्रैकेट में क्या होगा Y one minus Y two, तो वाई वन का मान टू और माइनस वाई टू, तो वाई टू का मान कितना हो जाएगा फोर, ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद। क्लियर। चलिए अब क्या करना है, वन बाई टू को आप वैसे ही लिख दीजिए, यहां ध्यान दीजिए चार छः कितना हो जाएगा दस, और दस का गुणा माइनस तीन में करेंगे दस यहाँ तीस कितना हो जाएगा माइनस तीस। क्लियर। दोनों माइनस में माइनस छः माइनस दो, तो छः दो कितना हो जाएगा आठ, आठ का पाँच में गुणा करोगे आठ पंचे चालीस, वो भी किस में आ जाएगा माइनस में, तो माइनस में चालीस कर दीजिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर घटाएंगे, दो में से माइनस चार घटाएंगे तो आएगा माइनस दो, माइनस दो का जब गुणा सात में करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा सात दूनी चौदह, तो यहाँ पर हो जाएगा सात दूनी चौदह, ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद। अब क्या करोगे वन बाई टू है तो ऐसे रहने दीजिए, इन दोनों इन सभी तीनों को जोड़ दीजिए क्योंकि तीनों माइनस में है, तो जब इन तीनों को जोड़ेंगे तो देखिए चालीस और तीस सत्तर और चौदह कितना हो चौरासी हो जाएगा, तो यहाँ माइनस में है तीनों तो लिख दीजिए माइनस चौरासी, और चौरासी जो है वो दो से कट जाएगा, दो चौके आठ और दो दूनी चार, तो कितना आ रहा है माइनस बयालीस। अब आपको पता है जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है वो माइनस में नहीं होता है, मैंने बार बार बता रहा हूं दोस्तों आपको कि जो त्रिभुज होगा क्षेत्रफल जो आएगा अगर ऋणात्मक आ रहा है तो ऋणात्मक में वह नहीं लिखा जाएगा, तो इसको सिर्फ धनात्मक में लिखना है। तो ये जो बयालीस हो जाएगा इतना वर्ग इकाई क्या आंसर हो जाएगा आपका आंसर नहीं बल्कि आपका ये ए बी सी का क्षेत्रफल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसको हमने लिख लिया, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल निकल गया। अब क्या करिए, ए सी डी का निकाल लीजिए क्षेत्रफल। अब इस त्रिभुज का भी निकाल लेते हैं। चले अब मैं निकालता हूं यहां से किसका, ए सी डी का क्षेत्रफल। तो लिख लीजिए यहाँ पे त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल। तो ए सी डी का क्षेत्रफल निकालोगे तो इसके भी शीर्षों को लिख लो आप। ए का जो दिया है वो कितना दिया है, माइनस तीन कामा दो, और जो सी का दिया है वो सात कामा माइनस छः, और जो डी का दिया है वो माइनस पाँच कामा माइनस चार दिया गया है। क्लियर हो गया दोस्तों। अब चलिए, अब क्या करते हैं, यहाँ पे रखते हैं। फार्मूला आपका वही रहेगा, फार्मूला नो चेंजिंग, त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला वही रहेगा, वन बाई टू, फिर क्या होगा एक्स वन, तो ये आपका हो जाएगा X one Y one X two Y two, और ये हो जाएगा एक्स थ्री वाई थ्री। ठीक है, तो क्या करिए, क्या वन बाई टू को आप वैसे लिख लीजिए, फिर क्या होता है एक्स वन, तो एक्स वन का जो मान निकल रहा है यहाँ पे आपको निकल रहा है माइनस थ्री, फिर क्या होता है Y two minus Y three, तो वाई टू जो दिख रहा है यहाँ पे माइनस कितना दिख रहा है सिक्स, फिर माइनस वाई थ्री, तो वाई थ्री पहले से ही माइनस में, माइनस माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस फोर, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद। ठीक है, प्लस एक्स टू, तो एक्स टू का मान यहाँ पे कितना दिख रहा है आपको सेवन, तो सेवन कर दीजिए ब्रैकेट में, फिर क्या करेंगे Y three minus Y one, तो वाई थ्री जो है वो माइनस फोर और minus Y one, Y one का मान कितना है यहाँ पे टू, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, प्लस एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का मान कितना दिख रहा है आपको यहाँ पे माइनस फाइव, फिर अगले ब्रैकेट में क्या लिखोगे Y one minus Y two, तो वाई वन का मान टू, फिर प्लस वाई टू का, क्योंकि यहाँ माइनस पहले से है तो मैंने प्लस लिख दिया, और कितना हो जाएगा सिक्स, ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, वन बाई टू आपका ऐसे ही रहेगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए माइनस छः में से चार घटाओगे तो बचेगा कितना, देखिए माइनस में प्लस में तो घट जाएगा, बचेगा माइनस दो, माइनस दो का तीन में गुणा करोगे तो प्लस कितना हो जाएगा छः, माइनस माइनस प्लस और छः हो जाएगा। ठीक है, चार दो छः माइनस छः, छः सत्ते कितना हो जाएगा बयालीस, तो यहाँ माइनस कितना आ जाएगा बयालीस लिख दीजिए प्लस, अब यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे प्लस है, छः दो आठ, आठ और पंचे चालीस और माइनस माइनस कितना हो जाएगा चालीस, और ब्रैकेट को कर देना है क्या बंद। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, यहाँ मैं आगे निकालूं तो क्या आएगा वन बाई टू तो आपका ऐसे ही रहेगा। ठीक है, अब देखिए दोनों माइनस में बयालीस और चालीस तो बयासी, बयासी में से छः घटाएंगे तो कितना हो जाएगा छिहत्तर, वो भी किसमें माइनस में छिहत्तर हो जाएगा। दो से इसको क्या करिए काट दीजिए, तो दो तिहाई छः और दो अट्ठे सोलह, तो माइनस अड़तीस आएगा। और मैंने बताया कि जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा माइनस में नहीं लिखना है, तो क्या हो जाएगा ये अड़तीस क्या वर्ग इकाई, ये निकल गया है दूसरे त्रिभुज का क्षेत्रफल। अब आपसे पूछा था कि चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जो चारों शीर्ष दिया गया है, तो चतुर्भुज का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा दोस्तों, इन्हीं दोनों को इसमें आपको जोड़ देना है। ठीक है, जो दोनों त्रिभुज के क्षेत्रफल निकला है इन दोनों को जोड़ देना है। तो आप ध्यान दीजिए, आप लिखिए चतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर त्रिभुज ए बी सी प्लस त्रिभुज ए सी डी का क्षेत्रफल, ये आपका क्या हो जाएगा, इसके बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो हमसे चतुर्भुज का क्षेत्रफल निकलवाना है, हमको निकालना है। तो यहाँ पे त्रिभुज ए बी सी, तो ए बी सी का जो मान निकला वो कितना निकला है, बयालीस प्लस त्रिभुज ए सी डी का कितना निकला है, अड़तीस, और अड़तीस बयालीस आप जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, आठ दो दस के जीरो हासिल एक तीन चार तीन सात एक आठ, अस्सी आ जाएगा। अस्सी क्या वर्ग इकाई, इतना आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। क्लियर दोस्तों, इसी को कर देना है आपको आंसर, ये आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए चलता हूं मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टीन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या बोला है, मैं इसको पढ़ता हूं, ठीक है। इसमें बोला है एक त्रिभुज ए बी सी के शीर्ष ए जो है चार कामा छः, बी एक कामा पाँच और सी जो है सात कामा दो है। भुजाओं ए बी और ए सी को क्रमशः डी और ई पर प्रतिच्छेद करते हुए एक सरल रेखा इस प्रकार खींची गई है कि ए डी अनुपात ए बी बराबर ए ई अनुपात ए सी क्या है, एक बटा चार है। तो त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए और इसकी तुलना त्रिभुज ए बी सी के क्षेत्रफल से कीजिए। तुलना भी करना है, तुलना का मतलब अनुपात निकालना है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, लास्ट में क्या निकालना है, अनुपात निकालना है। तो क्लियर क्या करना है, आपसे इसमें अनुपात पूछ ही ले रहा है तो यानी कंफर्म है कि इससे अनुपात आपका इसमें नहीं दिया गया है। तो आपको निकालना क्या होगा, पहले अनुपात निकालना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखिए क्या, हल। हल लिखने के बाद ध्यान दीजिए दोस्तों क्या दिया है इसमें, आपको इसमें दिया गया है, दिया है ए बी, पहले जो दिया उसको मैं लिखता हूँ, उसके बाद मैं क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे बिंदु दिया गया, पहले क्या क्या बिंदु दिया गया मैं उसको लिख लेता हूँ। तो बिंदु जो दिया गया ए चार कामा छः, तो यहाँ मैं लिखता हूँ ए जो है वह चार कामा कितना है छः, ठीक है। बी जो है वह एक कामा कितना है पाँच, क्लियर। और जो सी है वह कितना है सात कामा दो। ये आपके बिंदु दिए गए हैं। अब आपको क्या करना है उससे फोकस करते हैं। तो पहले क्या करें, इससे आप चित्र बना लीजिए, आकृति बना लीजिए। तो मैं इससे एक आकृति बना लेता हूं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे मैं एक आकृति बना दे रहा हूँ, ठीक है। ये कुछ इस प्रकार से जो इसमें मध्य रेखा में खींची गई है, और इसके शीर्ष को बना दीजिए। ये हो जाएगा ए, ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा क्या सी, क्लियर। और यहाँ पे हो जाएगा डी और यहाँ पे हो जाएगा आपको ई, आपका ई, ठीक है। अब ए दिया है, ए कितना दिया है चार कामा छः, ठीक है।
बी दिया है एक कामा पाँच, तो यहाँ लिख देना है आपको एक कामा पाँच, और जो सी दिया है वह दिया है सात कामा दो। क्लियर हो गया। अभी डी ई नहीं पता है, चलिए मैं इसको आगे भी निकालता हूँ। तो पहले जो अनुपात में कुछ दिया गया है, लेकिन आपसे लास्ट में बोला तुलना कीजिए, तो तुलना का मतलब आपको अनुपात ही निकालना है, ठीक है। तो अनुपात निकालने का मतलब अभी आपको अनुपात इसमें नहीं दिया गया, तो पहले आप अनुपात निकालिए। जो एक बटा चार दिख रहे हैं आपको वो अनुपात नहीं है, ठीक है, उससे मैं अनुपात निकालूंगा। कैसे निकालूंगा अभी देखिए आपके सामने निकालता हूं। करिए क्या दिया है इसमें कि ए डी क्या दिया है, A D upon A B, ठीक है, ए डी अपान क्या दिया है ए बी, और बराबर में दिया है A E, A E upon A C, और बराबर में कितना एक बटे चार, ये दिया गया है, ठीक है। तो लेकिन ये दो ए डी और ए बी बराबर एक बटा चार लिख सकते हो, ए ई बराबर ए ई बटा ए सी बराबर भी एक बटे चार लिख, लिख सकते हो, क्योंकि ये दोनों के बराबर में है, ठीक है। तो करना क्या है, मैं सबसे पहले ले लेता हूँ A D upon A B के, ठीक है। तो यहाँ मैं लिखता हूँ क्या, ए डी, समझ आ रहा ना दोस्तों, A D upon A B बराबर मैं क्या ले लेता हूँ एक बटे चार। क्लियर। अगर मैं इसको पलट दूँ तो, तो पलटूंगा तो क्या आएगा A B upon A D, क्योंकि बड़ा जो भुजा है उसको ऊपर कर दे रहा हूँ यहाँ पे, तो पलटूंगा तो चार बटे कितना हो जाएगा, ये एक हो जाएगा। इतना समझ आ रहा है कैसे कर रहे हैं। अब ध्यान दीजिए ये क्या है, ए बी है, ए बी ए और बी, ए बी किससे बना है, A D plus B D से मिलकर बना है ना। तो मैं ए बी की जगह पे मैं लिख सकता हूँ A D, A D plus D B, तो यहाँ लिख दीजिए A D plus D B, और नीचे क्या है ए डी पहले से है, तो ए डी ऐसे रहने दीजिए, बराबर में कितना हो जाएगा चार बटे एक है, तो एक आप यहाँ पे ऐसे ही लिख दीजिए। इतना क्लियर हो गया। चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ लेते हैं, इन दोनों को अलग अलग कर दीजिए। इसको लिख सकते हैं ए डी बटे ए डी, ठीक है, प्लस डी बी बटे ए डी, ठीक है। हमने हर का अंश में भाग दे दिया और बराबर में चार बटा कितना हो जाएगा एक। देखिए यहाँ ए डी से ए डी कट जाएगा तो बचेगा कितना, उसको लिख दे रहा हूँ। तो ए डी से ए डी जब कटेगा तो बचेगा यहाँ पे एक, एक प्लस कितना डी बी बटे ए डी, ठीक है, बराबर कितना है चार बटे एक। एक को पंचांतर कर दीजिए तो D B upon A D बराबर क्या निकलेगा चार बटे एक माइनस एक। तो यहाँ पर लिखिए D B upon A D बराबर एक एक का एक, चार में से एक घटेगा तो कितना बचेगा तीन, और बटे में कितना हो जा रहा है एक। अब इसको आप क्या निकाल लीजिए अनुपात। तो अनुपात जब निकालोगे तो क्या निकलेगा डी बी अनुपाते ए डी बराबर तीन अनुपाते एक। ये आपका निकल गया क्या अनुपात। डी बी जो डी बी निकला है वो तीन के अनुपात में निकला है, और ए डी जो निकला है वो ए डी तो ये एक के निकला है, ठीक है। क्लियर हो गया दोस्तों।
अब चलिए हमें अनुपात अब मिल गया, अब निकालना रह गया डी और ई के निर्देशांक। तो चलिए अब डी और ई के निर्देशांक निकाल लेता हूं। आपको ये भी पता है दोस्तों, जब निर्दे-, जब अनुपात दिया रहे, जब अनुपात आपको दिया रहे तो आपको मध्य बिंदु नहीं निकालना है। निकालना क्या है दोस्तों, दो बिंदु हैं, ये डी मध्य में ही है, लेकिन अब अनुपात दे दिया तो ये मध्य में नहीं है, क्योंकि ये तीन के अनुपात में, ये एक के अनुपात में। तो अगर यहाँ भी तीन होता, यहाँ भी तीन होता तो हम मध्य बिंदु निकाल सकते थे, क्योंकि ये बराबर हो जाता। मध्य बिंदु का मतलब ये तीन अनुपात में तो यहाँ भी तीन होता तो बराबर में हो जाता, ठीक है। या तो यहाँ एक है, यहाँ भी एक होता, तभी मैं मध्य बिंदु निकाल लेता, लेकिन यहाँ पे मैं मध्य बिंदु नहीं निकाल सकता क्योंकि ये तीन के अनुपात में, ये एक के अनुपात में है, तो इसको इसलिए मैं नहीं निकाल सकता। अब डी का निर्देशांक निकालने के लिए मैं अनुपात वाले फार्मूले का यूज करूंगा। चलिए मैं निकालता हूं अब क्या, डी के निर्देशांक। तो यहां लिखिए दोस्तों डी के निर्देशांक, डी के निर्देशांक। तो डी के जब निर्देशांक मैं निकालूंगा तो फार्मूला आपको पता है दोस्तों, फार्मूला बताने की जरूरत नहीं है। फार्मूला आपको पता है कि एम वन क्या होता है, लिखना चाहूँ तो यहाँ पर लिख देता हूँ M one X two plus M two X one by क्या, M one plus M two. फिर कामा क्या होगा, M one Y two plus M two Y one upon M one plus क्या एम टू। ब्रैकेट को कर दीजिए क्या दोस्तों बंद। ये आपका फार्मूला है। अब इसी फार्मूले में आपको क्या करना है, मान को रखकर डी का निकाल लेना है निर्देशांक, ठीक है। तो एम वन ध्यान दीजिए, ये एम वन अगर हम लेके चलूंगा, ए और बी का बीच में निकालना हूँ, डी का निर्देशांक निकालना हूँ, तो एम वन मेरा वन हो जाएगा। ध्यान दीजिए दोस्तों, अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं ए डी अनुपाते डी बी, तो ये एक अनुपाते कितना हो जाएगा तीन। पहले मैं ए डी को लिखूंगा, उसके बाद डी बी को लिखूंगा, तो एक अनुपाते तीन हो जाएगा। ये कितना है आपका तीन, तो एक अनुपात तीन हो जाएगा। तो जो पहला होगा ये एम वन होगा, ये आपका क्या हो जाएगा एम वन, ये हो जाएगा एम टू, ठीक है। तो एम वन का मान यहाँ पे आपको कितना मिल रहा है वन, तो यहाँ पर रख दीजिए कितना दोस्तों वन इंटू एक्स टू। तो आप ध्यान दीजिए किसके बीच का निकाल रहे हो, ए व बी के बीच। तो ये एक्स वन होगा, ये वाई वन होगा, और ये एक्स टू होगा, और ये क्या होगा वाई टू। तो ध्यान दीजिए एक्स टू, तो एक्स टू भी आपका यहाँ पे कितना है वन ही है, तो वन लिख दीजिए प्लस एम टू, तो एम टू का मान कितना दिख रहा है यहाँ पे थ्री इंटू एक्स वन, तो एक्स वन का मान कितना है यहाँ पे फोर, अपान क्या कर देंगे M one plus M two, तो एम वन का मान वन और एम टू का मान थ्री, तो वन प्लस यहाँ पे कितना कर देंगे हम थ्री, तो वन प्लस कितना कर दीजिए आप थ्री कर दीजिए। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, कामा करिए। अब एम वन वाई टू, तो एम वन का मान वन इंटू वाई टू, तो वाई टू का मान देखिए यहाँ पे कितना दिख रहा है फाइव, तो फाइव कर दीजिए प्लस एम टू, तो एम टू का मान कितना है three into Y one, Y one का मान यहाँ देखिए सिक्स, तो यहाँ रख दीजिए six upon M one plus M two, तो एम वन प्लस कितना हो जाएगा थ्री, ठीक है। अब क्या करना है, एक एक का एक और तीन चौके बारह, और बारह एक कितना निकलेगा तेरह, तो तेरह बटे कितना हो जाएगा तीन एक चार।
यहाँ पे पाँच इक्का पाँच और तीन छंग अठारह, अठारह पाँच तेईस, यहाँ हो जाएगा तेईस और नीचे कितना हो जाएगा तीन एक चार। क्लियर हो गया दोस्तों। तो ये निकल गया डी के निर्देशांक, ठीक है, ये डी का निकल गया। लिखना चाहो तो आप लिख सकते हो डी की जगह पे। डी का जो निर्देशांक निकला है वह निकला है आपका कितना, तेरह बटे चार। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ तेरह बटे चार कामा तेईस बटे चार, ठीक है, ब्रैकेट में कर दीजिए इसको। ये निकल गया डी का निर्देशांक। अब मैं निकाल लेता हूँ किसका, ई का। तो चलिए मैं यहाँ पे ई का निकाल लेता हूँ दोस्तों। चित्र आपने बनाया ही होगा दोस्तों, तो इसलिए मैं चित्र को अब दिखा नहीं पाऊंगा। तो बनाया होगा तो बना लीजिएगा, नहीं तो थोड़ा वीडियो को पीछे करके फिर से बना के तब चल लिखिए आगे। अब लिख लीजिए ई के निर्देशांक, ई के निर्देशांक, क्योंकि अभी हमें निकालना ई का, तो ई का निकालूंगा, फार्मूला सेम रहेगा, ठीक है दोस्तों, मैं फार्मूला बार बार नहीं लिखाऊंगा, ठीक है। अब क्या करना है, एम वन होगा लेकिन जो चेंज हो जाएगा, देखिए आपने बिंदुओं को लिखा होगा, जो अब हमें निकालना ए व सी के बीच, तो ये अब जो सी होगा ये एक्स टू हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा वाई टू। फार्मूला क्या होता है एम वन, एम वन का मान वन इंटू क्या एक्स टू, तो एक्स टू जो है वो कितना है सेवन, तो सेवन कर दीजिए plus M two, M two, M two का मान कितना है three plus three into X one, तो एक्स वन का मान कितना होगा four upon M one plus M two, तो वन प्लस कितना हो जाएगा three, M one plus M two यही रहेगा, कामा फिर क्या होगा एम वन, फार्मूला देखिए क्या होता है एम वन, तो एम वन का मान वन इंटू वाई टू, तो वाई टू का मान यहाँ पे कितना दिख रहा है आपको टू, टू लिख दीजिए plus M two, M two, तो एम टू का मान कितना है दोस्तों आपको पता ही है थ्री है, तो थ्री रख दीजिए into Y one, Y one का मान कितना है वन, तो वन रख, सॉरी दोस्तों वाई वन का मान सिक्स है, तो यहाँ पे सिक्स रख दीजिए, अपान क्या हो जाएगा M one plus M two, यानी वन प्लस कितना हो जाएगा थ्री, ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद। आगे देखिए इसका गुणा करेंगे सात एक का सात और तीन चौके बारह, बारह सात उन्नीस और बट्टे कितना हो जाएगा चार, देखिए चार तिहाई बारह और सात एक का सात और बारह सात उन्नीस और नीचे कितना हो जाएगा तीन एक चार, तो मैंने लिख दिया डायरेक्टली, ठीक है दोस्तों। और यहाँ देखिए दो एक का दो और छः त्रिक अठारह, अठारह दो कितना हो जाएगा बीस, तो यहाँ हो जाएगा बीस बटे नीचे तीन एक चार, ये देखिए अभी कटेगा चार पंचे बीस, तो यानी जो आएगा उन्नीस बटे चार कामा पाँच आ जाएगा। ये किसका निकलेगा, ई का निर्देशांक निकल गया। चलिए अब हमें यहाँ पे मिल गया डी का भी ई का भी निर्देशांक मिल गया, ठीक है दोस्तों। दोस्तों अब इसके बीच में दो त्रिभुज बन रहा है, अब दोनों त्रिभुजों का मैं क्या निकाल लेता हूँ, क्षेत्रफल निकाल लेता हूँ, ठीक है। दोनों त्रिभुजों का क्या निकाल लेता हूँ, क्षेत्रफल। तो पहले मैं किस त्रिभुज का निकाल लेता हूँ, छोटे वाले त्रिभुज का, ठीक है। तो यहाँ निकाल लेता हूँ छोटे वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो लिखिए यहाँ पे त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल। तो त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल निकालोगे तो पहले उसका मैं निर्देशांक लिख देता हूं, ठीक है। तो जो ए है वो है चार कामा छः, ठीक है दोस्तों, क्योंकि चित्र मैं नहीं दिखा पा रहा हूं इसलिए मैं आपके सामने उसके शीर्षों को लिख दे रहा हूं। ए का हो जाएगा और फिर डी, तो डी का जो निकला है वह निकला है कितना, तेरह बटे चार कामा तेईस बटे चार, ठीक है। और फिर जो लास्ट वाला निकला है यहाँ पे वो निकला है क्या, ई का उन्नीस बटे चार कामा पाँच, तो यहाँ लिख देता हूँ उन्नीस बटे चार कामा पाँच, ये आपका निकला है शीर्ष, ठीक है, त्रिभुज ए डी ई के लिए। तो करिए क्या, अब इसका क्षेत्र निकालना है हमें क्षेत्रफल, तो इसको मान लीजिए क्या हो जाएगा एक्स वन, ये हो जाएगा वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू, ये हो जाएगा वाई टू, और ये हो जाएगा एक्स थ्री, ये हो जाएगा आपका वाई थ्री। फार्मूला तो आपको पता है, फार्मूला क्या होगा दोस्तों, वन बाई टू ब्रैकेट में एक्स वन, तो एक्स वन का मान आपको दिख रहा है यहाँ पे फोर, फिर क्या करेंगे Y two minus Y three, तो वाई टू देखिए कितना दिख रहा है तेईस बटे चार, तो यहाँ लिख दीजिए तेईस बटे चार, फिर क्या होगा माइनस वाई थ्री, तो वाई थ्री देखिए आपको दिख रहा है पाँच, तो लिख दीजिए पाँच, फिर प्लस एक्स टू, तो एक्स टू कितना दिख रहा है तेरह बटे चार, तो यहाँ लिख दीजिए तेरह बटे चार। क्लियर हो गया दोस्तों, तेरह बटे चार, फिर ब्रैकेट में क्या करोगे, देखिए यहाँ पे एक्स टू हो गया तो Y three minus Y one, तो वाई थ्री आपको दिख रहा है कितना फाइव और minus Y one, Y one का मान कितना यहाँ पे सिक्स कर दीजिए, ठीक है, प्लस अब क्या करोगे एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का मान दिख रहा है उन्नीस बटे चार, तो उन्नीस बटे कितना कर दीजिए यहाँ पे, यहाँ पे चार, और फिर ब्रैकेट में Y one minus Y two, तो वाई वन का मान यहाँ पे देखिए सिक्स, सिक्स लिख दीजिए माइनस वाई टू, तो वाई टू का मान आपको यहाँ पे मिल जाएगा तेईस बटे चार, तो तेईस बटे चार लिख दीजिए, ब्रैकेट को कर दीजिए बंद, ठीक है। अब चलिए आगे हल कर लेते हैं इसको, तो एक बटा दो तो आपका ऐसे ही रहेगा, यहाँ पे इसको घटा लीजिए, चार भी ऐसे ही रहेगा, बाहर है, चार पंचे बीस, अब तेईस में से बीस घटेगा तो बचेगा कितना तीन, तीन बटे क्या हो जाएगा यहाँ पे चार, प्लस यहाँ पे देखिए तेरह बटे चार, यहाँ घटाएंगे तो माइनस एक आएगा, तो लिख दीजिए तेरह बटे चार गुणते माइनस एक, ठीक है, प्लस यहाँ कितना है उन्नीस बटे चार, ठीक है, उन्नीस बटे चार, और छः चौके चौबीस, चौबीस में तेईस घटाएंगे बचेगा एक बटे चार, तो यहाँ लिख दीजिए एक बटे चार, कोष्टक को कर दीजिए बंद, ठीक है। यहाँ देखिए चार से चार क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा क्या एक बटे दो, और ब्रैकेट में अब यहाँ तीन बचा है तो तीन को लिख लीजिए ऐसे ही, ठीक है, माइनस प्लस माइनस तेरह एक का तेरह और बटे में कितना चार, और यहाँ पे प्लस प्लस लिखिए उन्नीस एक का उन्नीस ऐसे ही रहेगा, ठीक है, और नीचे चार चौके सोलह। चलिए अब क्या करते हैं, आगे इसको हल करते हैं, तो एक बटा दो को आप ऐसे रहने दीजिए जैसे है, इसका ले लीजिए एलसीएम, तो नीचे सबसे बड़ा सोलह दिख रहा है, सोलह को ले लीजिए, देखिए ते अब सोलह नीचे इसके एक मान लीजिए तो सोलह आएगा, एक से सोलह काटेंगे सोलह आएगा, सोलह तिया अड़तालीस, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा अड़तालीस आ जाएगा, क्लियर हो गया। फिर माइनस चार चौके सोलह चार आएगा, देखिए हर का हर में भाग देते हो तो चार चौके सोलह चार आएगा, तेरह चौका कितना हो जाएगा बावन, भिन्न तो आपको आता ही होगा दोस्तों, ठीक है। और फिर यहाँ पे प्लस है तो आप प्लस लिख दीजिए, अब सोलह से सोलह पूरा कर जाएगा, बचेगा सिर्फ कितना उन्नीस, ठीक है, क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए थोड़ा आगे बढ़ लेते हैं।
अब क्या करिए, एक बटे दो है तो एक बटे दो को आप ऐसे रहने दीजिए, क्लियर हो गया। अब बच क्या रहा है यहाँ पे, बच आपका रहा है अड़तालीस, पहले प्लस वाले को जोड़ लीजिए, अड़तालीस और बाम उन्नीस, अड़तालीस उन्नीस को आप जोड़ लीजिए तो आ जाएगा कितना, सड़सठ, ठीक है। और माइनस कितना है यहाँ पे, बावन, तो बावन को लिख दीजिए। और बटे में कितना है, सोलह, तो सोलह को भी लिख दीजिए, ठीक है। चलिए अब क्या करिए, आप घटा दीजिए एक बटा दो और गुड़ते घटाएंगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पे पंद्रह, तो पंद्रह बटे नीचे कितना है सोलह, सोलह लिख दीजिए। अब पंद्रह एक का पंद्रह और नीचे कितना हो जाएगा सोलह दूना बत्तीस, ठीक है दोस्तों। इतना वर्ग इकाई, एक आंसर आपका यहीं निकल गया, ठीक है, एक आंसर आपका यहीं निकल गया, जो छोटे त्रिभुज का क्षेत्रफल था पूछा था वो यहाँ पे निकल गया, ठीक है। एक को आंसर यहीं पे कर देना है। अब थोड़ा मैं आगे बढ़ता हूँ, अब बड़ा त्रिभुज निकालता हूँ ए बी सी का क्षेत्रफल, फिर इसका मैं तुलना कर दूंगा, वहां से अनुपात निकल जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देखते हैं। अब मैं निकालता हूं दोस्तों त्रिभुज किसका, ए बी सी का क्षेत्रफल। चलिए इसको मैं निकाल लेता हूं। अब त्रिभुज किसको लोगे, ए बी सी को लोगे, तो ए बी सी को लोगे तो उसका क्या लिख लेना आपको, निर्देशांक या शीर्ष को लिख लेना है। तो जब ए बी सी को लगे तो ए का जो शीर्ष है वो चार कामा कितना है छः, जो बी का है वो एक कामा कितना है पाँच, और जो सी का है वो कितना है सात कामा दो। चलिए इसके शीर्षों को मैंने क्या किया, लिख दिया, ठीक है दोस्तों, ए बी सी के। अब निकाल लेता हूं मैं इसका क्या, क्षेत्रफल। तो चलिए इसका क्षेत्रफल निकाल लेता हूं। क्षेत्रफल तो आपको पता है फार्मूला क्या होता है, एक बटे दो आपका ऐसे ही रहेगा, रहने दीजिए, ठीक है। ब्रैकेट में क्या होगा, इसको मान लीजिए एक्स वन, ये Y one, X two, Y two, X three, Y three, ठीक है। अब क्या करेंगे, फार्मूला वन बाई टू, फिर क्या होता है एक्स वन, तो एक्स वन का मान कितना फोर, फिर होता है Y two minus Y three, तो वाई टू का मान five minus Y three, Y three का मान कितना होगा टू प्लस एक्स टू, तो एक्स टू का मान वन, फिर ब्रैकेट में क्या होगा Y three minus Y one, तो वाई थ्री का मान टू माइनस वाई वन का मान सिक्स। क्लियर हो रहा है दोस्तों इतना। चलिए अब प्लस क्या होगा एक्स थ्री, तो एक्स थ्री का मान कितना सेवन, फिर क्या होगा Y one minus Y two, तो वाई वन का मान सिक्स माइनस वाई टू का मान फाइव, ब्रैकेट को कर दीजिए क्या बंद, ठीक है। तो वन बाई टू आपका ऐसे ही रहेगा यहाँ पे, और यहाँ देखिए पाँच में से दो घटेगा तीन, तीन चौके कितना हो जाएगा बारह, तो यहाँ लिख दीजिए आप बारह, ठीक है। और प्लस यहाँ पे दो में से माइनस छः को घटाएंगे बचेगा माइनस चार, माइनस चार का एक में गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस चार ही आएगा, ठीक है, प्लस माइनस माइनस। अब यहाँ घटाएंगे छः में से पाँच एक बचेगा, सात एक का सात, तो यहाँ लिख दीजिए प्लस सात। क्लियर हो गया दोस्तों। चलिए अब क्या करना है, ध्यान दीजिए, एक बटे दो को आपको ऐसे रहने देना है, बारह सात कितना हो जाएगा उसको जोड़ लीजिए, बारह सात उन्नीस, उन्नीस में से चार घट जाए क्योंकि ये माइनस में है, तो आ जाएगा कितना पंद्रह, पंद्रह बटे, सॉरी दोस्तों यहाँ सिर्फ पंद्रह आएगा, बटे तो यहाँ पे पहले से, ठीक है, तो पंद्रह लिख लीजिए। अब क्या करना है, इसका गुणा पंद्रह एक का पंद्रह, तो पंद्रह कर दीजिए, पंद्रह बटे नीचे दो है दो लिख दीजिए, ठीक है। इतना वर्ग इकाई ये किसका निकल गया, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है। अब बोला था इसका तुलना कीजिए, तो तुलना का मतलब अनुपात निकालना है। तो चलिए मैं यहां से निकाल लेता हूं अनुपात, ठीक है। तो क्या करिए, लिख दीजिए आप क्या, त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल बटे त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल। ध्यान दीजिए, जब भी अनुपात निकाला करिए तो जो छोटा होता है त्रिभुज, कोई कहीं भी निकालिए तो जो छोटा होता है उसको ऊपर लिखा जाता है, जो बड़ा होता है वो नीचे लिखा जाता है, ठीक है। और फिर क्या करेंगे, त्रिभुज ए बी ए डी ई का क्षेत्रफल बटे ए बी सी का क्षेत्रफल। और आपको ये भी पता है, मैंने यहाँ पे मान निकाला था, क्या निकाला था, त्रिभुज जो ए डी ई का क्षेत्रफल निकाला था वह निकाला था पंद्रह बटे बत्तीस। यार आप शुरू से देख रहे हैं तो आपको पता होगा, आपने लिखा भी होगा पंद्रह बटे बत्तीस। और नीचे क्या हो जाएगा ए बी सी का, तो पंद्रह बटे, यहाँ पर मैंने अभी निकाला पंद्रह बटे दो, ठीक है, ये होगा। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे आगे ये पंद्रह बटा दो है, पंद्रह, पंद्रह बटा बत्तीस है, पंद्रह बटे बत्तीस को आप ऐसे रहने दीजिए, ये पलट जाएगा, पलटेगा तो देखिए बटे का बटा हमेशा कहाँ जाता है, ऊपर चला जाता है, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, जो सबसे नीचे होता है उसका सबसे ऊपर गुणा होता है, ध्यान दीजिए दोस्तों, जो सबसे नीचे वाला गुणा होता है सबसे ऊपर होता है, और जो मध्य का होता है उसका मध्य में गुणा करते हैं, याद रखिएगा। तो देखिए पंद्रह बटा बत्तीस ऐसे रहेगा, और जब सबसे नीचे उसका पंद्रह में गुणा हो जाएगा यानी ऊपर चला जाएगा, और नीचे पंद्रह है तो पंद्रह आप नीचे लिख दीजिए। दो से देखिए प-, पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, ठीक है, दो से काटेंगे दो एक का दो, और दो से काटेंगे इसको सोलह दूना बत्तीस, तो आएगा एक बटे सोलह, बराबर में कितना आ जाएगा एक बटे सोलह। हमें निकालना क्या है, अनुपात निकालना है, ठीक है। तो यहाँ लिख दीजिए त्रिभुज ए डी ई का क्षेत्रफल अनुपाते त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, ठीक है। तो कितना आएगा एक अनुपाते सोलह, तो यहाँ लिखता हूँ एक अनुपाते सोलह। यही आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, आंसर हो जाएगा। इसी को आपको क्या कर देना है, आंसर कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों यह चैप्टर अब आपका समाप्त हो गया। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं वह सबसे पहले आप तक पहुंचे, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों अब मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में एक नए एक्सरसाइज के साथ, ठीक है दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।